हेलो फेंड नमस्ते आपका स्वागत है हमारे चैनल इंडियन फीवर में तो मैं आपको बताता हूं कि आज भी मैप है क्या और यह लॉंच किसलिए किया गया है तो भी मैप को भारत इंटरफेस मनी के नाम से भी जान सकते हैं इससे डेजिटली पेमेंट करने के लिए यूज किया जाता है ड्यूट्यू कैसलिस इंडिया या यह बहुत ही ईजी प्रॉसेस है इसमें आपको आपको टूरल डिपेंट्स और यूर नमबर तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल नमबर रिजिस्टर कराना होगा अपने बैंक अकाउंट में अगर आपका अकाउंट र वारा लांच किया गया है जिसका बतलब है कि National Security of India तो आप समझ सकते हैं कि कितना सिक्योर है आप इसे बिल्कुल बहुचर का इसे इंस्टॉल कर सकते हैं आप इसे इपेमेंट कर सकते हैं तो आइए मैं आपको बताता हूं कि कैसे इसमें इपेमेंट होता है तो सबसे पहले आप इसे प्ले स्टोर उपन कीजिए अपना प्ले स्टोर उपन करने के बाद आप भीम पेमेंट डाउनलोड करें तो आपको यह खुल के आजाएगा तो यह उपन होने के बाद आप इसे इंस्टॉल कीजिए अब देख सकते कि 1.90 MB क्या है यह इंस्टॉल हो रहा है आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए इंडियन फीवर जिससे कि और आपको लेटिस्ट अपडेट मिलती रहे है यह इंस्टॉल हो रहा है यह देखिए अब इंस्टॉल हो गया तो मैं आपको बताता हूँ कि आगे काम कैसे करते हैं सबसे पहले तो आपको बता दूँ कि अगर आपका फोन मार्समेलो है तो आप में यह इसको ओपन करने के बाद पुछेगा कि आप कौन से SIM यूज़ करना चाहते हो अगर आपका डियोल से मैं ठीक तो आप जो भी आपका नंबर उस बैंक अ आपको वो SIM टच करना होगा और एक बात कि आपके उस अकाउंट में कुछ बैलेंस होना चाहिए ठीक है एक एक डेड़ रूपए आपको उस बैलेंस में उसमें बैलेंस होना चाहिए जिससे कि वो पेमेंट का चार्ज लेगा वैरिफाइब करने के लिए तो अब आप इसे आपन कीजिए भारत इंटर्फेस फॉर मनी तो आपको यह लेंग्विज चूज करने के लिए बोल रहा है अगर आप इंगल्स में कमफर्टेबल तो आप इंगल्स चूज कर सकते हैं अप नेक्स्ट करिए नेक्स्ट आप इससे देख सकते हैं कि आप इससे नेक्स्ट कर दीजिए यह देखिया कैना तो सीक्यूर्ली वेरिफाइए और मोबाइल लंबर फोन स्टेट तो वेरिफाइए और फोन यूपी आई वित यूपी आई तो लेट्स केट स्टार्ट अब आपको यहां ऊपर वार्निंग दे रहा है फार आंड्रोइड OS version less than 5.1 in case of dual sim please use your register number as primary तो इसका पतलब है कि अगर आपका operating system mobile android version का 5.1 से कम है तो आप dual sim setting में जाएए और आप उस sim को recognize कीजिए जो आपका sim number उस bank account में attached है तो मैं आपको बताता हूँ जैसे कि मेरा account dual sim setting में आप चले जाएए dual sim setting में आपके दो से मैं तो मेरा idea का account number उस account में attached है तो मैं idea को on करूँगा और simone को बंद कर दूँगा जिससे कि हमें idea के number को primary मिल जाएगी ठीक है फोन नंबर verify होने के बाद अब आपको इसमें आपको चार नंबर का फिन कोड डालना है तो मैं आपको आगे की process इसके बाद की बता अब आपको अपना bank decide करना है कि आपका account किस bank में है बैसे तो वह अपने आप verify कर लेगा अगर नहीं होता है तो इन देखेस आपको decide मैंने अपना account select कर लिया है अब मुझे six digits का pin डालना है इसमें तो फिर उसके बाद मैं able हो जाओंगा receive और pay करने के लिए money अब आप able हो चुके हैं payment करने के लिए receive करने के लिए आप तीन तरह से कर सकते हैं send request और scan qr code से भी अब आप payment कर सकते हैं तो अब आपको पूरा tutorial समझ में आगे होगा अगर कोई भी problem हो तो आप नीचे comment box में आप मुझे बता सकते हैं मैं उसकी वीडियो आपको next video में बता दूंगा सबसे पहले तो आपको हमारे चैनल को subscribe करना होगा जिससे में वीडियो अपडेट करूं तो आपके पास notification आ जा हो सकता है क्योंकि अभी इसके नए नए features है तो थोड़ी problem हो सकती कई कई बैंक कभी attached नहीं है इसमें जो कि आपको दिये गया है उसमें तो आप कुछ दिन और वेट कर लीजिए या फिर आप अपके पास SBI का account है तो आप SBI का बहुत ही इसाही चल रहा है आप payment कर सकते हो S SBI से Union Bank वे गहरा तो और बैंक्स जो है अभी दीरे दीरे और attached हो जाएंगे इसमें अभी तो यह launching है कली launch हुआ 30 December को तो अब आपको आपको अपको इंजॉय कीजिए और e-payment का मज़ा उठाई है बहुत इंट्रेस्टिंग है यह thank you for watching my videos for more videos please subscribe and share with your friends अगर आपको पसंद है तो प्लीज लाइक बटन को हिट करें और red clear का logo आप प्लीज उसे दबा करके subscribe करें thank you friends